नमस्कार दोस्तों, मैं ही Pradeepdube। आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि CIBIL SCORE आपका जो होता है उसमें फालतू इंक्वायरियां और इंक्वायरियां अपने आप कैसे आ जाती है, अधिक इंक्वायरी आने के कारण क्या है और क्या ऐसा तरीका है कि आपके सिबिल में ज़्यादा इंक्वायरी ना आए, आपको कितने मंथ में कितना लोन अप्लाई करना चाहिए, सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलने वाला है। जिसको ये वीडियो सही नहीं लगता है वो अभी से इस वीडियो को स्किप कर दे। मैं ये वीडियो नॉलेज के लिए बना रहा हूँ, आपको पता रहेगा। अगर आपको मालूम रहेगा तो आप ये सब गलतियाँ नहीं करेंगे। काफ़ी लोग हमको बोलते हैं कि भाई ये सेम टॉपिक का वीडियो है, तो भाई मेरा काम है सही इंफॉर्मेशन देना, और इस टॉपिक का जो वीडियो है आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगा, मैं आपको दे रहा हूँ। अगर आपको लगता है तभी आप इस वीडियो को पूरा वॉच करना, नहीं तो आपकी मर्जी, आप इस, इसे स्किप कर सकते हो। मैं पैसा कमाने के लिए, व्यूज़ कमाने के लिए वीडियो नहीं बनाता हूँ, मेरा शौक है आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देना। अगर पैसा कमाना होता तो मुझे काफ़ी सारे प्रमोशन करने के लिए मेरे ईमेल पे, मेरे व्हाट्सअप पे, मेरे कॉलिंग पे कॉल आते हैं कि आप मेरा प्रमोशन कीजिए, आपको बड़ा अमाउंट मिलेगा। मैं पैसा कमाने के लिए नहीं कर रहा हूँ, ओनली मेरा शौक है। चलिए आज हम इसके बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन बताने वाले हैं, तो मेरी आपसे विनती है कि आप इस वीडियो को स्किप न करके शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना, मुझे लाइक के सपोर्ट करना। चलिए बात करते हैं टॉपिक के ऊपर। दोस्तों हमारे देश में आपको पता है कि N B F C, mobile app company और कुछ बैंक और जो बड़े-बड़े फाइनेंशियल कंपनियां हैं, ये भी एन बी एफ सी रजिस्टर हो चुकी है। आपको पता है कि हमारे मोबाइल जो होता है, हमारा जो ईमेल आईडी होता है, हमें काफ़ी हद तक लिंक आते हैं। कंग्रेचुलेसन, आपका लोन अप्रूव हो गया, चालीस हज़ार, एक लाख पचास हज़ार, इस तरीके का लिंक आता है। हमारे ईमेल आईडी पर लिंक आता है और हमें अगर पैसों की थोड़ी ज़रूरत पड़ती है, हम सोचते हैं क्यों ना हम लिंक पे क्लिक करें और हमारा लोन अप्रूव हो जाएगा। इस लिंक पे क्लिक करेंगे, हमें साइट पे ले जाएगा या कोई ऐप डाउनलोड करने के लिए बोलेगा, वहाँ पे हमसे हमारा डेटा, हमारा डेटा जैसे कि हमारा mobile number, email ID, PAN card number, अपनी सारी लीगल इंफॉर्मेशन हम फिल कर देते हैं और वहीं पे हमारी जो इंक्वायरी है उस फैक्स करके हमारे सिविल में एंट्रियाँ आ जाती है। जैसे कि बजाज फाइनेंस हो गया, होम क्रेडिट हो गया, कैपिटल फर्स्ट हो गया, एच डी फाइनेंस हो गया, जेस्ट मनी हो गया, ये सभी बड़ी एन बी एफ सी कंपनी है, बैंक भी है, बट बैंक की इंक्वायरियाँ कुछ अलग होती है। बैंक हमेशा जेन्युइन इंक्वायरी करती है, फालतू इंक्वायरी नहीं करती है। ये लोग का सिस्टम ऐसा है कंपनी वालों का कि एक बार आपने पैन कार्ड नंबर डाल दिया सिविल में, अगर आपकी इंक्वायरी आ चुकी है, दस दिन में फिर से ट्राई कर दिया, फिर से आ गया, ये इस तरीके से इंक्वायरी आपकी बढ़ती रहती है। और आप जो है जब आपकी इंक्वायरी बहुत ज़्यादा हो जाती है, दिक्कत आपका ये होता है, लोन क्रेडिट कार्ड आपका अप्रूव नहीं होता है, प्रॉब्लम में आप आ जाते हो और आप सोचते हो कि इंक्वायरी आया कहाँ से। तो बचने का रास्ता पहले आप जान लो। मेरे दो तरीके। पहला, अगर आप लोन लेते हो कहीं से भी, चाहे बैंक से, चाहे कंपनी से, चाहे मोबाइल ऐप कंपनी से, आप जो है अगर मान लो आपका लोन कोई चल रहा है, एक लोन दो लोन अगर चल रहा है, तो अगर आपको इमरजेंसी लोन की नीड है तो आप पहले रिसर्च करो कि हमें लोन कहाँ से मिल जाएगा, बैंक से मिल जाएगा, कंपनी से मिल जाएगा या मोबाइल ऐप कंपनी से मिल जाएगा, किससे मिलेगा, कहाँ से मिलेगा। तो आप रिसर्च पूरी तरीके से नहीं करते हो। कोई यूट्यूबर का वीडियो देख लिया, एक कंपनी लोन दे रही है, भाई उसको लोन मिल गया तो गारंटी नहीं कि आपको भी लोन मिल जाएगा। आपने पैन कार्ड डिटेल्स पूरा अपना डेटा डाल दिया किसी एक ऐप में या किसी एक कंपनी में, वहाँ से लोन आपका रिजेक्ट हो गया। आपने क्या किया, सेम टाइम किसी और में ट्राई कर लिया, आपका दो हो गया, फिर किसी और में ट्राई कर लिया, फिर किसी और में ट्राई कर लिया। तो आप एक ही मंथ में 10 से 15 कंपनी, 15 बैंकों में, 15 मोबाइल ऐप कंपनी में ट्राई कर लेते हो। जब आपका डेटा पड़ेगा, आपका लोन अमाउंट को फैच करेगा, तो इंक्वायरी तो जाएगी ही जाएगी। ये गलती आप करते हो। दोष देते हो किसका, भाई कंपनी ने मेरे में इंक्वायरी डाल दिया। भाई आप लोन लोगे तो कंपनी का सर्वर आपके सिस्टम में तो फैच करेगा, चेक तो करेगा, कहीं ओवरड्यू तो नहीं है। तो इतना समझ लो, हमको 5 लाख रुपए का लोन मिल गया तो ये गारंटी नहीं है कि आपको ही 5 लाख रुपए का लोन मिल गया। आपको 2 लाख की क्रेडिट कार्ड मिल गई तो गारंटी नहीं कि हमको भी मिल जाएगा। तो डिपेंड करता है आपकी प्रोफाइल हिस्ट्री, आपकी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री और आपका रिकॉर्ड। तो किसी को मिल चुका है, कोई यूट्यूबर बोल दिया कि इनको मिल गया है, आप भी ट्राई कर लो, तो ये गलती कभी ना करें। मैं भी काफ़ी बैंकों के बारे में बताता हूँ, कंपनी के बारे में बताता हूँ, बट मैं ये नहीं बोलता हूँ कि आप जाइए तुरंत यहाँ पे ट्राई कर लीजिए। मैं उसका रिव्यू करता हूँ, समझाता हूँ। मैं कभी ये नहीं बोलता हूँ। आप देखते हो कि मैं ज़्यादा मोबाइल ऐप कंपनियों का लोन का प्रमोशन नहीं करता हूँ। मैं जानता हूँ कि ये 500, 1000, 2000 का लोन देंगे, परेशान करेंगे, और मोबाइल ऐप कंपनियां भर भर के पैसा देती है। एक ऐप का प्रमोशन करने का आपको कम से ना कम 15 से 20 हज़ार रुपये का अमाउंट पे करती है, वो भी वन टाइम, कोई लफड़ा नहीं। बस खाली आपको दो लाइन बोलना होता है, दो लाइन के 15 से 20 हज़ार रुपये कम से ना कम की बात कर रहा हूँ। और जिनके ज़्यादा, बहुत ज़्यादा व्यूज़ आते हैं, ज़्यादा सब्सक्राइबर होते हैं, उनको 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख मिलते हैं। तो अगर इतना बड़ा अमाउंट मिलेगा तो लोग तो इसको बारे में करेंगे। तो कभी भी आपको सावधान रहना है, इन सब चक्करों में नहीं पड़ना है। आपकी जो इंक्वायरी है आपके सिविल में नहीं आएगी, ज़्यादा इंक्वायरी नहीं आएगी तो आपका लोन डिफॉल्ट नहीं होगा, आपका लोन अप्रूव होगा, आपका क्रेडिट कार्ड अप्रूव होगा, आप किसी मुसीबत में नहीं आएंगे। तो शायद आप मेरे इस वीडियो के माध्यम से समझ चुके होंगे, मैं जो बताया हूँ एक रियलिटी बताया हूँ। काफ़ी लोग इस वीडियो को लाइक नहीं करेंगे, बट भाई जो रियलिटी होता है मैं वही बताता हूँ। अगर सच्चा बोला हूँ, सही बोला हूँ तो लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना, बाकी आपकी मर्जी। मैं आपके हाथों को पकड़ा नहीं तो आप मेरे चैनल को देखो या मुझे आप लाइक ही करो।
तो भाई काफ़ी लोग शिकायत करते हैं कि सेम टॉपिक वीडियो आप लाते हो। भाई देखो, मैं लोगों की नीड को देखता हूँ, लोगों की ज़रूरत को समझता हूँ, इसलिए मैं वीडियो लाता हूँ। यही वीडियो आप कुछ टाइम बाद देखोगे तो ये वीडियो पे कुछ और बातें होंगी, क्योंकि लोग खोजते हैं इस टाइप की वीडियो, उनकी प्रॉब्लम को लोग नहीं समझते, बट मैं समझता हूँ। मैं यूट्यूब पर रिसर्च करता हूँ, लोग क्या खोजते हैं, लोग क्या सर्च करते हैं। So please video sorry so please दोस्तों, आप लोग ये गलती ना करें। अगर आपको बचाना है अपना सिबिल तो आप ये सब गलतियां ना करो। जस्ट मैंने आपको जो बताया है इसे नोट करना, ये रियलिटी है। किसी भी लिंक पे क्लिक ना करें, आपको लोन नहीं मिलेगा। आपको लोन लेना है, डिसाइड करें कौन सा जेन्युइन है, वहीं पे ट्राई करें। अगर आप लोन वो कंपनी नहीं देती है, सेम टाइम पे कहीं और ट्राई ना करें, आपकी एंट्री नहीं होगी, हंड्रेड परसेंट नहीं होगी, आपको लोन हमेशा मिलेगा। सिबिल खराब करके बैठ गए तो समझ जाना कि आप बहुत बड़े प्रॉब्लम में आ सकते हो। ये बातें नोट करना। वीडियो कैसा लगा लाइक करना, दोस्तों में शेयर कर देना, मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट कर देना। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।